नमस्कार दोस्तों, Stock Market Studies में फिर से एक बार आपको बहुत बहुत स्वागत है। तो आज मैं डिस्कशन करूंगा कुछ इंपॉर्टेंट कंपनी के अपडेट के बारे में। तो इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिए और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लीजिएगा। तो चलो देख लेते हैं एक एक स्टॉक के डिटेल्स के बारे में। सबसे पहले मैं डिस्कशन करूंगा टाटा मोटर्स के बारे में, सॉरी टाटा पावर के बारे में। तो टाटा पावर आप सभी जानते हैं, तो टाटा ग्रुप की एक शानदार कंपनी है और इस कंपनी का मार्केट कैप करीबन 70,000 करोड़ के आसपास है। और कंपनी देखिए जिस तरीके से आ, खुद को रिप्रेजेंट किया और जिस तरीके से शेयर को यहाँ पे शानदार रिटर्न जनरेट करके दिया, वो देखने का लायक था। कंपनी के जो परफॉर्मेंस है उसके बारे में डिस्कशन करूँ तो पी रेशियो तो 21 के आसपास है, ठीक ठाक है, एकदम कंपनी अंडर वैल्यूड है। साथ ही साथ कंपनी का आर ओ सी, आर ओ ई दोनों ही ठीक है, एवरेज लेवल के आसपास है। अभी ये देखना है कि पी रेशियो कितना है, पी रेशियो कितना था पहले। देखिए एक टाइम कंपनी का पी रेशियो 50 के ऊपर चला गया था और आज क्या है, 20 के आसपास है। तो अगर मैं एवरेज के बारे में बात करूँ तो मीडियम जो पी रेशियो है वो 21 है। तो देखा जाए तो अभी जो करंट पी रेशियो चल रहा है उसी के हिसाब से कंपनी का मीडियम पी रेशियो भी देखने को मिला। इसका मतलब दो जगह से ही कंपनी के ऊपर पॉजिटिव देखने को मिला। अभी कंपनी के ऊपर एक चीज़ मैं आपको बता दूं, कंपनी के जो प्रॉफिट एंड लॉस है वो आप देखेंगे तो कंपनी का एनुअली इनकम अच्छा खासा है, 3,800 करोड़ के आसपास है। एक वीकनेस बड़ा सा है इस कंपनी के ऊपर, वो है कंपनी का डेप्थ। देखिए टाटा ग्रुप के ऊपर में ज़्यादा से ज़्यादा कंपनीज के ऊपर मुझे ये भी चीज़ देखने को मिला कि उन्होंने अच्छा खासा कर्जा भी लिया, अच्छा खासा कर्जा लेकर भी चला है। तो कर्जा इतना लिया जो कर्जे को कंपनी को सबसे पहले मिटाना चाहिए था। कितना कर्जा मिटाया वो मैं आपको दिखा दूं। देखिए कर्जा किस तरीके से लिया जा रहा है। बोरिंग्स के बारे में बात करूं तो बीच में 40,000 करोड़ था, फिर से 38,000 करोड़ बना, उसके बाद 48 करोड़, अ, मतलब 48,000 करोड़ के आसपास कर्जा बना। अभी जो करंट कर्जा है वो सबसे ज़्यादा है 52,900 करोड़। मगर कंपनी जो रिजर्व है वो भी इंक्रीज हो रहा है, मतलब उस बेसिस में इंक्रीज नहीं हो रहा है जिस बेसिस में इंक्रीज होना चाहिए था। और अगर मैं कंपनी के आ, मतलब फिक्स एसेट के बारे में बात करूँ तो कंपनी के एसेट भी अच्छा खासा इंक्रीज हुआ। और ऐसे नहीं कि कंपनी का प्रोजेक्ट रनिंग नहीं है, कंपनी कुछ पैसे लगा कर रखा रनिंग प्रोजेक्ट में, और वो भी कितना 5,300 करोड़ के आसपास। और ये पैसा डायरेक्टली आपको कहाँ पे दिखेगा, फिक्स एसेट में। तो मेरे कहने का मतलब है जो सारे जो डिटेल्स है, सारे जो डेटा है वो यही मेंशन करते हैं कि कंपनी में एक स्ट्रेंथ है जो स्ट्रेंथ कंपनी को आगे ले जाने के लिए बहुत ज़्यादा मेहनत कर रहा है। तो मेरे हिसाब से इस कंपनी के ऊपर फोकस रखना बहुत ज़रूरी है। तो कंपनीज के जो कैश फ्लो है वो भी देखिए कंटिन्यूसली कंपनी को कैश फ्लो भी मेंटेनेंस देखने को मिला। ऐसे नहीं कि कंपनी सिर्फ माल ही बेच रहा है और हाथ में कुछ पैसा ही नहीं आ रहा है। तो कितना कैश फ्लो मेंटेन हो रहा है, वो तो आपने देख लिया। अभी कंपनी का फिक्स एसेट परचेज, इस बार कंपनी ने कितने एसेट परचेज किया, करीबन 7,200 करोड़ के आसपास पैसा कंपनी इन्वेस्ट किए एज ए परचेज करने के लिए, फिक्स एसेट को परचेज करने के लिए। तो ये भी एक प्लस पॉइंट है। दूसरी पॉइंट्स क्या है वो भी आपको दिखा दूं कि कंपनी ने जो बोरिंग्स उठाया वो इस बार कितना उठाया, वो देखना बहुत इंपॉर्टेंस है। देखिए प्रोसीड फ्रॉम बोरिंग्स कंपनी 13,000 करोड़ का बोरिंग्स इस बार उठाया, जो कुछ टाइम ऑफ पीरियड में देखा है तो कम हो गया था, फिर से वो ज़्यादा कर दिया। और देखिए कंपनी टाइम टू टाइम कर्जे को मिटा भी रहा है, ऐसे नहीं कि कंपनी का प्रीवियस कर्जे को होल्ड करके रखा है, वो टाइम टू टाइम पैसे को मिटा भी रहा है। इसका मतलब कंपनी का बिजनेस तो चल रहा है, इसीलिए तो पैसा मिटाया जा रहा है। अगर मान के चले आपने एक मतलब लोन लेकर आपने एक बिजनेस स्टार्ट किया और उस बिजनेस से कुछ रेवेन्यू जनरेट नहीं हो रहा है, कुछ प्रॉफिट नहीं हो रहा है, तो आप लोन कहाँ से मिटाएंगे? तो यहाँ पे वो नहीं हो रहा है, तो लोन भी मिटाया जा रहा है और कर्जा भी लिया जा रहा है। तो कंटिन्यूसली इस तरीके से काम हो रहा है, जिस बेसिस में बैंक्स भी उसको लोन दे रहा है। तो कंपनीज के एक पॉइंट मुझे सबसे जो ठीक ठाक लगा वो है डेट डेटर्स डे। डेटर्स डे का मतलब होता है कंपनी का कितने दिन के अंदर कंपनी के हाथ में पैसा आ रहा है मार्केट में माल बेचने के बाद। तो कंपनीज के इन्वेस्टर के बारे में बात करूँ, देखिए प्रोमोटर से लेकर एफ I D S सबके पास इस कंपनी का होल्डिंग्स दिखेगा। अगर यही चीज़ मैं आपको एज ए मतलब देखा जाए तो म्यूचुअल फंड वाले के हिसाब से दिखा दूँ तो आप देखेंगे तो म्यूचुअल फंड वाले ने क्या किया इस कंपनी के ऊपर, तो लगातार लगातार क्या क्या सेल अप किया था और लगातार सेल करने का कारण भी था, जिस तरीके से शेयर भाग रहा था वो ऊपर साइड में तो प्रॉफिट बुकिंग होगा ही, तो इसीलिए मैं बार बार आपको मेंशन किया था कि टॉप लेवल में प्रॉफिट बुकिंग होगा और नीचे भी आएगा। तो कितना नीचे आया वो मैं आपको बता दूं कि चार्ट पैटर्न अगर देखेंगे तो देखिए किस तरीके से समारिया मतलब समरी देखने को मिला था। कंपनी कोविड के बाद धमाका परफॉर्मेंस किया। अगर मैं इस लेवल से टॉप लेवल तक देखूं तो कंपनी के जो रिटर्न रेशियोज है वो अगर मेंशन करूं तो करीबन 970% का रिटर्न दिया। तो कितना बड़ा टारगेट यहाँ पे दे चुके हैं कंपनी, 9 टाइम्स आपको रिटर्न दे चुके थे। तो अभी कंपनी एक टाइम रेंज के अंदर यहाँ पे क्लोज हो गया, इसी रेंज के अंदर कंपनी ट्रेड कर रहा है, तो मेरे हिसाब से इस रेंज को ब्रेकआउट करना पड़ेगा तभी एक बड़ा रैली दिखेगा। तो मैं तब तक होल्ड करूंगा, तब तक इंतजार करूंगा इस कंपनी के ऊपर नया स्विंग ट्रेडिंग बनाने के लिए। और as a long term investor के लिए मैं तो पहले से ही निवेश करके रखा, मेरे एंटी एक्चुअली मेरे एंटी लेवल्स इस लेवल में है और इस लेवल से मैं होल्ड कर रहा हूँ अराउंड सिक्सटी रुपीज़ के आसपास से। तो मेरा प्रॉफिट अच्छा खासा बना, फिर भी मैं वेट कर रहा हूँ क्योंकि मुझे इस कंपनी के ऊपर भरोसा है एज ए लॉन्ग टर्म के लिए। तो आपकी क्या राय है मुझे जरूर कमेंट्स करना। नेक्स्ट जो कंपनी है जिसका नाम है Olectra Greentech लिमिटेड। आप सभी जानते हैं बसेस बनाने वाला इंडिया की एक पॉपुलर कंपनी है जिसका नाम है Olectra Greentech. देखिए Olectra Greentech के एक पॉजिटिविटी क्या है, कंपनी इलेक्ट्रिक बसेस बनाते हैं। इलेक्ट्रिक बसेस इंडस्ट्रीज में एक लीडर कंपनी है और कंपनी को बहुत सारा प्रोजेक्ट भी मिला, मैं आपको डिस्कशन भी किया और वो प्रोजेक्ट बाहर की कंट्री से भी मिला, जैसे सो दुबई से कंपनी को प्रोजेक्ट मिला और सऊदी अरबी से भी कंपनी को प्रोजेक्ट मिला और करीबन 1992 करोड़ के आसपास 1992 सॉरी 1992 में कंपनी लिस्टिंग हुआ था, मतलब बिजनेस स्टार्ट किया था, तब से लेकर आज तक चल रहा है। कंपनी में अच्छा खासा मैनेजमेंट होने के कारण कंपनी अच्छा खासा परफॉर्मेंस भी किया है। कंपनी डेट फ्री कंपनी बन चुके हैं, एनुअली इनकम भी अच्छा खासा हो रहा है, आर ओ सी आर ओ ई तो ठीक ठाक है, मार्केट कैप टू सेल दस हज़ार के करोड़, दस हज़ार करोड़ के आसपास देखने को मिला और पी रेशियो बहुत हाई है। लोग देखिए जितना ऊपर जा रहा है लोग खरीदते ही जा रहे हैं, खरीदते ही जा रहे हैं, तो इसलिए और भी हाई हो रहा है। देखिए मान के चलिए बाजार में कोई मान के चलिए किसी ने बोल दिया ये प्रोडक्ट अच्छा है, तो ये प्रोडक्ट अच्छा है, इसका कीमत सौ रुपया है, तो लोग, लोग कहेंगे आ, मतलब लिमिटेड है, तो लोग क्या कहेंगे कि चलो मैं आपको डेढ़ सौ रुपया दे रहा हूँ, मुझे माल दे दीजिए। और दूसरे लोग कहेंगे मैं दो सौ दूंगा, मुझे माल दे दीजिए। तीसरे लोग कहेंगे मैं तीन सौ दूंगा, मुझे माल दे दीजिए। तो इस तरीके से प्राइस इंक्रीज हो रहा है। प्रोडक्ट का वैल्यूएशन एक्चुअली देखा जाए तो पचास रुपीज़ है, तो पचास रुपीज़ का माल कहाँ पे चला गया, तीन सौ के आसपास। तो इसको बोला जाता है हाई वैल्यूएशन। तो वैल्यूएशन बहुत हाई है, तो उस हिसाब से कंपनी के ऊपर संभल के काम करिएगा, क्योंकि कंपनी के ऊपर एक टाइम वैल्यूएशन हो गया था तीन सौ सत्तर के आसपास, वहाँ से करेक्शन तो हुआ, मगर फिर भी मुझे थोड़ा सा हाई वैल्यूएशन लग रहा है, मुझे लग रहा है कुछ करेक्शन और भी देखने को मिल सकता है। तो कंपनीज के जो एनुअल इनकम है वो भी तो ठीक है, कंपनी का प्रॉफिट एंड लॉस में इस बार कंपनी हाईएस्ट, हाईएस्ट सेल्स किया और उसके चलते एक्सपेंस को भी मेंटेन किया और उसके बाद ऑपरेटिंग प्रॉफिट भी पॉजिटिव में और इस बार थ्री डिजिट में कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट देखने को मिला। और कंपनी के देखिए sales growth, profit growth, return of equity, तो रिटर्न ऑफ इक्विटीज में थोड़ा सा वीकनेस है और बाकी देखिए सारे परसेंटेज आपको तो धमाका जैसा रिटर्न कंपनी बना के दिया, तीन साल में एक सौ सत्तर परसेंट का रिटर्न बना के दिया। और कंपनी के जो बैलेंस शीट है उसमें दो ती, दो चीज़ मुझे अच्छा लगा, वो है कर्जा कंपनी का कम है, रिजर्व लगातार लगातार बढ़ते जा रहे हैं, उसके साथ फिक्स एसेट भी लगातार लगातार बढ़ते जा रहे हैं। तो मेरे कहने का मतलब है कंपनीज के जो मतलब इन्वेस्टर है, इन्वेस्टर के बारे में बात करूँ तो promoter, F I S, D I S सबके पास होल्डिंग्स है, तो हर किसी के पास होल्डिंग्स देखने को मिला। तो रही बात इस कंपनी के ऊपर म्यूचुअल फंड वाले ने क्या किया वो वो, वो आप देखेंगे तो एक पॉइंट्स मैं आपके साथ जरूर शेयर करूंगा कि म्यूचुअल फंड वाले ने इस कंपनी के ऊपर लगातार लगातार बाइंग की, ऐसे नहीं कि सेल कर रहा है, ऐसे बिल्कुल भी नहीं, इस हाई वैल्यूएशन के ऊपर भी बाइंग किया जा रहा है। क्यों किया जा रहा है वो आपको चार्ट पैटर्न में दिखेगा। देखिए वो बाई इसलिए किया क्योंकि देखिए कुछ पैटर्न्स क्रिएट हुआ था, मैं आपको पैटर्न्स में बारे में डिस्कशन भी किया था कि मैंने आपको बोला था कि यहाँ पे एक ट्रायंगल जैसे पैटर्न बना, तो जब कोई ट्रायंगल पैटर्न बनते हैं और वो पैटर्न के ऊपर ब्रेकआउट होते हैं और वो भी एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस को ब्रेक करता है तो बड़ा सा धमाका आपको मिलेगा। 942 इस तरीके से मैं आपको मेंशन किया था, तो इजीली प्रॉफिट हुआ, यहाँ पे थोड़ा सा होल्ड किया, फिर से ब्रेकआउट हुआ और बड़ा जर्नी यहाँ पे दिखा दिया। तो आप कहेंगे सर अभी क्या करूँ, देखिए फिर से एक जर्नी आपको दिख सकता है, इस लेवल को ब्रेकआउट करना पड़ेगा, यहाँ से वॉल्यूम करके फिर से एक हाई वॉल्यूम के साथ ब्रेकआउट करना पड़ेगा ग्रीन कैंडल के साथ, तभी एक बड़ा रैली आपको देखने को मिल सकता है।
तो बाकी आप एक बार रिसर्च करके ही काम करना। तो फिलहाल के लिए मैं कोई भी एंट्री नहीं लूँगा, मैं थोड़ा सा होल्ड कर रहा हूँ, मुझे कोई लेवल दिखे तब मैं आपके साथ मेंशन करूँगा। थर्ड जो कंपनी जिसका नाम है Deepak Nitried. तो Deepak Nitried आपको अ, मैं बता दूँ, ये एक ऐसे कंपनी है जिसके बारे में बात करूँ तो Deepak Nitried इंडिया की एक पॉपुलर कंपनी है और इस कंपनी में अ, दम तो है, बहुत ज़्यादा दम है और इसका मैनेजमेंट टीम मुझे बहुत स्ट्रांग लगता है, क्योंकि मैनेजमेंट टीम का हमेशा फोकस होता है कि जितना डेप्थ आए, जितना कर्जा लिया, सबसे पहले वो कर्जे को वो फ्री करना चाहेंगे, तो सबसे पहले वो कर्जा को मिटाएगा। तो कंपनी उसी तरीके से काम कर रहा है। अगर देखेंगे कंपनी का कोई भी डेप्थ नहीं है, कंपनी का आर ओ सी आर ओ ई तो बेस लेवल में है, इनकम भी अच्छा खासा है, वैल्यूएशन के हिसाब से भी ठीक ठाक है। तो कंपनी के प्रॉफिट एंड लॉस के बारे में बात करो, कंपनी ऐसे नहीं कि सेल्स नहीं किया, सेल्स भी लगातार इंक्रीज हो रहा है, एक्सपेंस भी मेंटेन हो रहा है, प्रॉफिट भी अच्छा खासा यहाँ पे देखने को मिला। तो कंपनीज के जो सेल्स ग्रोथ है, कंपनी का प्रॉफिट ग्रोथ है, रिटर्न ऑफ इक्विटी है, परसेंटेज ऑफ रिटर्न है, सब कुछ आपको धमाका जैसे देखने को मिलेगा। तो इंस्टीट्यूशन भी देखिए इसके ऊपर भरोसा करके बैठे हुए हैं। एफ I S D S ने तो अच्छा खासा माल होल्डिंग्स बढ़ा चुके हैं, दस परसेंट से अभी कर चुके हैं साढ़े पंद्रह परसेंट के आसपास। पब्लिक के पास भी होल्डिंग्स है, सब कुछ आपको दिखेगा, अच्छा खासा लेवल्स में दिखेगा। तो मेरे हिसाब से यहाँ पे एक पॉइंट्स के बारे में बात करूँ तो यहाँ पे पॉजिटिवली देखने को मिला। तो कंपनीज के बारे में सिर्फ यही कहूँगा, कंपनी में दम है, पोटेंशियल भी है और उस बेसिस में कंपनी के ऊपर एक अप मूवमेंट भी देखने को मिल सकता है। तो कंपनीज के जो मतलब टेक्निकली चार्ट पैटर्न दिखाऊंगा, उससे पहले इंस्टीट्यूशन क्या कर रहा है देखिए। म्यूचुअल फंड वाले ने कंटिन्यूसली बाय करना स्टार्ट किया मार्च मंथ में, अप्रैल, मई, जून, इस सारे मंथ में कंपनी के ऊपर लगातार लगातार बाइंग किया जा रहा है। और हम लोगों को प्रॉब्लम क्या है मैं आपको बता रहा हूँ। देखिए हम लोगों को प्रॉब्लम क्या है, मैं आपको बार बार बोल रहा हूँ कि कंपनी के जो चार्ट पैटर्न क्रिएट हुआ वो एक लॉन्ग जर्नी के लिए जरूर करेगा, क्योंकि कि देखिए इसी रेंज को बार बार वो रिटेस्ट कर रहे हैं, बार बार एक बार रिटेस्ट करके ऊपर गया, उसके बाद नीचे आने के बाद ऊपर गया, फिर से नीचे आया और ऊपर गया, और वो भी देखिए वही रेजिस्टेंस को वो ब्रेकआउट करके ऊपर गया था। तो फिलहाल के लिए जो करेक्शन हुआ, बहुत सारे लोग देखिए मैंने आपको इस रेजिस्टेंस को ब्रेकआउट करने के बाद यहाँ पे एंट्री लेवल बताया था और यहाँ पे एग्जिट मतलब बनेगा, इस तरीके से कुछ आपको मेंशन किया था एज ए लर्निंग के लिए, मैं कोई आपको ट्रेडिंग के लिए नहीं बता रहा हूँ। और फिर से देखिए वही रेंज को वो रिटेस्ट किया। अभी देखिए अपर चांसेस में जाने के लिए इस रेंज को वो कोई भी ग्रीन कैंडल से ब्रेकआउट दे तो इजीली वो इस लेवल को फिर से अचीव करेगा। क्योंकि देखिए रेजिस्टेंस फेस किया, यहाँ पे गिरावट भी हुआ, मुझे लगता है इस लेवल के ऊपर क्लोजिंग होना चाहिए। अगर क्लोजिंग ना होकर नीचे साइड में क्लोजिंग होता है तो सोचना यहाँ पे इजीली वन सेवन फाइव थ्री इस लेवल तक वो इजीली अचीव करेगा, मतलब डाउन साइड में अचीव करेगा। तो इंतजार करना, कभी भी मौका मिले तो मैं आपको जरूर वीडियो बना के शेयर करूँगा। नेक्स्ट जो कंपनी जिसके बारे में डिस्कशन करूँ उसका नाम है कामधेनु वेंचर्स लिमिटेड। तो ये पेंट पेंट सेक्टर से बिलोंग करने वाला कंपनी है। तो कंपनी ने एक बहुत बड़ा अनाउंसमेंट किया, वो अनाउंसमेंट है बोनस का। Company one is to one ratio का बोनस यहाँ पे अनाउंसमेंट कर चुके हैं और ये बोनस आपको आ, कब मिलेगा? फर्स्ट अगस्त में। तो फर्स्ट अगस्त में आपको बोनस मिलेगा। उससे पहले थर्टी फर्स्ट जुलाई में आपको शेयर को खरीदना होगा, तभी आपको इसका बोनस मिलेगा। तो मैं जरूर कहूँगा इस तरीके से कंपनी के ऊपर बोनस पाने के लिए आप जल्दबाजी मत करना, उसके ऊपर रिसर्च करना, उसके बाद काम करना। तो आई होप वीडियो अच्छा आपको लगा हो तो प्लीज़ लाइक करना। और ये वीडियो टोटली एजुकेशन पर्पस में था, कोई भी बाय एंड सेल का रिकमेंडेशन नहीं था, तो प्लीज़ एक बार रिसर्च करके ही काम करना। मिलते नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अच्छे से रहिए, अपने ख्याल रखिए, बाय बाय।